ओनलाइन ठगी के आरोपी को अमया पुलिस ने लिया बिहार से रिवान पर रिवा में दर्जनो लोगों को बना चुका है अपना शिकार 46,000 के ठगी होने के शिकायत पर अमया पुलिस कर रही थी जाज आपको बता दे ATM fraud सहीट ओनलाइन ठगी की जाज कर रही अमया पुलिस में बिहार से एक आरोपी को गिरफतार कर लिया है पुलिस के हाथ चड़ा आरोपी रिवा सहीट कई स्थानों पर लोगों को अपने ठगी का शिकार बिना चुका है पुलिस अरिक्षक रिवा नवनीत भसीन के इनर्जेशन पर अमया पुलिस बिहार के करोली थाने से आरोपी को रिवान में ले ली है आपको बता दे कि फेस्बुक, ट्विटर, सहित, अन्य वेबसाइट के जरिये या मास्टर माइन लोगों की परसनल डेटीर एकरतित करता था इसके बाद लोगों के बैट एकाउंट को खाली कर देता था आपको बता दे, अमया थाने में एक विक्ति के द्वरा, 46,000 रुपे की ओनलाइन ठकी का मामला दर्ज किया गया था इस पूरे मामले को गंभीर्ता से लेती हुए, अमया पुलिस ने साइबर सेल की मरत ली जैसे ही आरोपी के संबन में जानकारी एकरतित हुई, अमया पुलिस ने बिहार की करोली थाने में पहुचकर आरोपी को अपने हिरासत में ले लिया, जिससे दंभीर्ता से पूछता चल रही है प्रस्तो थे, अमया थाना पृफारी, शिवा अगरवाल से प्राप जानकारी के अंच के बरामत किये गए हैं, और वो हमने जबती में शमार कर लिए, किस तरी से लोगों को जहांसा देता था, लोगों को एक्शली क्या है, ये वेप साइट से लोग कस्टमर केर्स के नंबर निकालते हैं, वो लोग अलरी जो है फरजी उसमें उट अप कर चुके होते हैं, वही कि अलग अलग चांच की जा रही है, कुछ ऐसे लोग जैसे जिनको टार्गेट स्पेशली किया जाता रहा हो, ऐसा कुछ नहीं है, जो वेपती खुद ही कस्टमर केर्स के नंबर गूगल पर डूंडते हैं, वो लोग सतरक रहे हैं, वो लोग बैरिफाई करें चीज को के ज इसको जानकारी दे रहे हैं, वो वहीं पहुंच रहे हैं, जहां वो देना चाह रहे हैं, जब उनके साथ कुछ फ्रॉट हो रहा है.